हेलो गाईज वर्कम टो यूट्यूब चैनल एजूकेशन पॉइंट ऑनलाइन तो गाईज सभी को पदा चल चुका है कि आपका सी बीसी ने क्लास 10 के लिए सेंपल पेपर रिलीज कर दिया तो जैसा कि आज अपने सेंपल पेपर को क्या करेंगे एनलाइज करेंगे और इससे अपन को यह पदा चलेगा कि अपन को पढ़ना कैसा है ठीक यह सेंपल पेपर मान के चले आपके लिए बहुत ही हेल्फुल है क्योंकि लॉक्ट बच्छों की पढ़ाई नहीं हो पाई है तो इस सेंपल पेपर के थुरूई आपको पूरी स्ट्राटेजी पदा चल जाएग अच्छेश देखिए अगर आप क्लास 10 के हैं तो आपके लिए बहुत ही जड़ा इंपॉर्टेंट है चली फेंट अपने स्टार्ट करते हैं तो देखा जाए तो यह सबसे पहले अपन जो इसका अनलाइस कर रहे हैं वह स्टेंडर मैथमेटिक्स का है बेसिक्स का मैंने कर और फेन्ट कोष्चान चोईडर मुषंयागा मिंटेंट के मिलेगा मंटव के मिलेगा मन चैनल चोईडर के अब आगे देखते हैं पा Jest आप अगर अच्छे से देखोगे तो इसमें और यह सेक्षण आपका वन और एका आपका सेक्षन डू अगर सेक्षन वन में देखोगे तो इसमें आपको सोला कोईशवला मांक्स कि Camp不管 पटदन नया डिसैन किया गए बहुत अच्छे तो बैसिक स्थे किया तो मानने के चलो की कोश्टन वार अच्छे लेवल ते बेसिक सो फिशन थे अंडरस्ट टैंडिंग भूस्टन थे तो अब मैं इसमें देखता हूँ किसमें कैसे कोश्टन से क्या टफ लेवल के तो चलिए यंड तक बने रहेगा तो section 1 में friend आपके 16 question रहेंगे जो की one marks कोंगे उसमें आपको internal choice रहेगा 5 questions में मतलब 5 ऐसे questions रहेंगे friend जिसमें आपका internal choice आपको दिया हुआ रहेगा उसके बाद बात करते section 2 का ठीक है section 2 में friend आपके 4 questions रहेंगे each questions have 5 based subpart and examine the attempt to 5 out of subpart friend first of all section 2 एकदम नया है आपके लिए यह case study है मतलब आपको एक situation देदेगा ठीक कोई भी एक situation देदेगा आपको mathematics का ही situation रहेगा उस situation के according आप से question वो पूछेगा कि situation के according उसको आपको क्या करना जवाब देना है तो यह आपके पूरे understanding पर depend करता है कि आप कितना अच्छा उस situation को understand कर पा रहें मतलब यह आपकी reading ability भी चेक कर रहा है और आपकी thinking ability भी चेक कर रहा है तो इसके लिए आप अच्छे से deposited question रहे गा my friend और उसमेंक आपको क्या है उसमें कि आपका main part है कि आपको पांच में से सिर्फ आपशल चार करना है तो यह आपका पार्ट A हो गया अब आतने अपन पार्ट B के तरफ तो फ्रेंड आप अगर आप पार्ट B पे देखोगे तो बहुत ही सिंपल है यह पहले की तरह यह ऐसा कुछ खास नहीं इसमें ठीक अगर पार्ट B को अच्छे से देखे तो 21 से लिकर 26 तक जो कुश्चन न करेंगे मतलब छोटे कोईशन्स रहेंगे ज्यादा टफ निराएंगे basic level कर रहेंगे जो आपको देंगे दो admission इसकेफार फरेंट 27 से जो 33 तक का पका कुश्चन नुरमर tenha वह आपका फ्रेंड आपको quiet रहेंगे तक वह POLगा 3 marks के आगे अगर देखोगे तो यह long answer question है 34 से 36 तीन आपको long answer questions रहेंगे जो 5 marks के रहेंगे जिसके लिए आपको बहुत अच्छे से prepare करना पड़ेगा तो यह आपका पिछले जैसा ही है ऐसा कुछ भी नहीं है यह हमेशा से ऐसा ही CBC पूछता आया है तो part B लगभत same है part B में क आपको two choices identifies दिये वे हैं कि न्मर वाले question में भी आपको yeah एसा रहेगा जिसमें आपको choice रहेगा और 5 marks question में एक question ऐसा रहेगा फ्रेंड इसमें आपका क्या रहेगा choice रहेगा ठीक है मतलब आपकोux нуж मैं आपको choice रहेगा ठीक है जिसमें 2 question आपका 2 marks का दो question आपका 3 marks का और एक question आपका 5 marks का तो I hope friend यहां तक आपको यह instruction समझ में आया हो अब अपन बढ़ते हैं मैं तो बहुत excited हूं questions की तरफ कि देखते हैं questions का level इस बाद CVC ने क्या रखा अपने sample paper में चलिए friend तो अब भीने time waste की अपन आते हैं question में तो सबसे पहले अपन पार्ट A देखेंगे पार्ट A का section first ठेक है friend चलिए तो आपको पता है कि पार्ट A का जो section first है उसमें 16 questions रहेंगे वो भी one marks के जिसमें से 5 आपका internal रहेगा 5 आपका क्या रहेगा internal choice question रहेगा चलिए तो यह तो आपको मैंने पहले ही बता दिया था अब आगे बढ़ते हैं देखेंगे friend सबसे पहला question दो numbers का multiply आपको दिया हुआ और SCF आपको दिया हुआ है LCM आपको निकालना है friend तो यह आपका common based question है मतलब कि आपको LCM और SCF के concept से question आपको आसानी से बन जाएगा जिसका यह concept क्लियर है ठीक है और यह दूसरा question friend यह आपका NCRT based exercise 1.4 आपने अगर पढ़ा हो तो 1.4 क के recording है यह terminating और non terminating पे बेस्ट है question तो एक नंबर के हिसाप से यह अच्छा question है ठीक है friend और दो नहीं आपके chapter first question है अच्छे है one marks के लिए ठीक है standard के इसाफ से ठीक है ज्यादा आपको इसमें वर्क नहीं करना दिमाग ज्यादा चलाना हाथ कम आगे देखते है friend question number two के तरह बढ़ें सब देखते हैं question number two question number two आपके लिए बहुत ही जारे important है आपका यह NCRT based question है chapter two पे based है ठीक है chapter two अगर आपने अच्छे से पढ़ा तो आप इस question को बहुत आसानी से कर पाओगे कुछ वैसा है नहीं इसमें ठीक है अगर आप sample papers उठा के देखोगे पिछली एर्स के तो ऐसे questions आपको धेर सारे मिल जाएंगे तो ठीक है ऐसा question कुछ नया नहीं है है ऐसे questions आपने देखे भी होंगे ठीक प्रिवियर सेंपर पेपर में भी ऐसे questions है आपके अफ्रेंड आगे मूफ करते हैं question number three के तरफ तो फ्रेंड देखे question number three find the value of care the pair of linear equation आपको के की value निकाल लिए है no solution easy है ठीक है यह चैप्टर थर्ड का question है बहुत ही easy है ऐसा कुछ भी नहीं है इसमें one marks लग ठीक है और चैप्टर थरी का एक और question question number four भी chapter three का है जिसमें आपको equations बनाने तो यह तो खेर बहुत ही easy questions की बात अभी होरी क्योंकि one marks का तो यह भी chapter three based question है और easy है ऐसा कुछ भी नहीं है इसमें जो आपको परिशान करें ठीक है ncrt based question नहीं है आगे बढ़ते हैं फ्रेंड question number five की तरफ five six seven अपने एक बार में deal करते हैं इसमें देखते हैं क्या कुछ खास है क्या फ्रेंड यह आपका five number question fully ncrt का है ठीक है यह आपका ncrt का question है chapter five का ठीक है और यह और वाला question भी आपका ncrt का है अब बात करते हैं फ्रेंड चैप्टर सुरी अब बात करते हैं फ्रेंड चैप्टर सिक्स की फॉर वर्ड वेलू ऑफ के दैक्वेशन डैसा इक्वेल रूट फेंड यह चैप्टर फूर का question है वह भी ncrt based ठीक है तो अभी तक जो अपने देखा है वह ncrt based question है sample paper क्योंकि यह आपका एक नंबर का question है तो उसमें ज्यादा वेराइटी सी बीसी नहीं देता है वह आपके वह रटे रटाए question सी है जो अभी तक कुछ ऐसा नया देखने को अपन को नहीं मिला इसमें question number seven देखिए तो find the root of the equation आप इसका solution निकाल सकते हो ठीक है friend चलिए अब आगे move करते हैं इसके और पार्ट में और पार्ट में यह friend यह question अच्छा है ठीक है और यह जनरली question ncrt में नहीं दिया वा लेकिन ncrt based question नहीं इसको बोल सकते हैं ठीक आपको इसमें की value निकालनी और ncrt में जो questions दिए उसमें और अगर आप ncrt सिर्फ पढ़ते हैं इसमें तो मेरे साब से पता है फिर मेरे साब से ncrt chapter 4 अगर आप पूरा ncrt अच्छे से पढ़ ले रो तो उतना sufficient होता है क्योंकि वह सारे topics को कबर कर लिया है बहले उसमें questions कम है आप questions के लिए rd और rs लगा सकते है questions कम है उसमें ले आप questions नहीं रहते ज्यादा तो questions के लिए आप rd rs follow कर सकते हो ठीक है चले आगे देखते हैं question number 8 की तरफ बढ़ते हैं question number 8 आसान है ncrt का question है ठीक है अभी तक मैंने कुछ ऐसा खास दिखा नहीं है अभी तक मुझे फिलाल आगे की बात करता हूं दिखते हैं आगे कुछ खास मिलता है कि नहीं question number 9 it is an ncrt question ये भी ncrt के theorem के based पे question है और ncrt पे ऐसा question मिल जाएगा आपको ठीक है और ये भी friend चुरम है लेंट of tangent correlated वो उसी के लिए ये आपका एक आपका numerical दे दिया है और एक आपका प्रूव वाला है तो फ्रेंड आप तो धियान रखना एक बात कि कभी आपको प्रूब डैट का question रहे है नुमेरिकल को प्रेफर करना क्योंकि नुमेरिकल में क्या होता है ना पूरे ये आपका chapter 6 का है question ncrt का ठीक है तो मान के चलिए कि आपका जो एक नंबर का question है वो totally based ncrt पे हैं एक नंबर के questions आपको ncrt के बाहर से नहीं आने वाला है जो concept आप पढ़ोगे ncrt मुसके बाहर नहीं आने वाला है ठीक है और 11 question को भी देख लेते हैं साथी साथ ये आपका conceptual question है अगर आप construction पढ़ोगे अभी अभी बहुत बच्चों ने construction नहीं पढ़ा है अगर आप अभी construction पढ़ोगे तो आपको ये लाइन डिवाइट का concept वहां से समझ में आएगा दिन यूवल एंसर देट कोईशन आप इस question का अंसर आसानी से दिये पाऊगे ऐसा कुछ भी नहीं इसमें जो आपको परिशान करें तो फिलाल अभी तक सब कुछ कुछ ओके ओके चल रहा एंसरी पढ़ने सा आपका काम हो जाएगा ठीक है अब देखते आगे कितना ओके ओके चलता है तो लेस्ट मूब ऑन दा कुश्चन नमबर 12 13 14 15 16 अपने की साथ इसको डील कर लेते हैं आप फेंड यह आपका एंसरी कुशन है एक मार्स का यह आपको कि मतलब सिंपल कैलकुलेशन है अगर आप एक सब्सक्राइब को जोड़ोगे तो यह पक्का कोई ना को फॉलो करके इसकी वैलू आ जाएगे तो मैं सॉलुशन लेकर आऊंगा इसके लिए लेकिन अभी तक अगर एंसी आटी में इसका इंटी दीवी इसमें साइन स्कॉर थीटा प्लस कॉस्टी स्कॉर्ट इसकल्स टू वन का यूज होगा इसमें ठीक है तो चलिए ओके-ओके कुशन ऐसा कुछ नहीं इसमें अपन बेसिकली बात करिंगे वैसे कुशन में जो आपको परिसान कर पाए लेकिन अभी तक कोई ऐसा कुशन अभी तक दिखा नहीं ज आपको परिसान कर पाए जैसे कि कुशन नूमर 14 भी आपका एंसी आटी चेप्टर 12 का ही है अटिशे टी चाप्टर 12 का ही कुशन है तो अभी तक हमने यह देखा कि पंदरा कुशन अनलाइज कर लिया अपन अब सेशन के एंड में भी हैं तो इस सेक्शन के एंड में भी है में देखते हैं एक और कोशेंट बचा वो किसका है फ्रेंट इज और इन सी आर टी कुश्चन और डोनों ही दोनों ही कुश्चन 16 का एंसी अर्ट तो नोट पॉइंड कर लो सी बीघ के दिमाग में यह चल रहा है कि जो वन माॉंक्स के कुश्चन होगे वह fully based on ncrt ही रहेंगे इस point को आप एकदम note कर लो कि जो one marks के जो questions रहेंगे वो आपके ncrt based ही रहेंगे तो अगर आप अपने ncrt को अच्छे से कर लेते हो तो आप इसमें 16 out of 16 आराम से gain कर लोगे इसमें आपको कुछ भी ऐसा नहीं मिलेगा जो परिसान कर पाए fully based on ncrt तो अभी तक यह अपन को पता चल चुका है कि चलिए अपन one marks question ncrt से कर लेंगे देखिए sample paper का मतलब क्या होता है इससे आपको एक idea लगता कि आपको preparation कहां से करनी पड़ेंगे मतलब आपको तरफ जहां पर देखेंगे कि अब क्या लगता है अपन को कि ncrt से काम चलेगा या नहीं चलेगा अब मेरे साब से फ्रेंड अभी जो मैंने basic analyze किया था तो यह जो section event section 2 यह जो case based question event इसके लिए आपको class 9 और class 8 का पूरा basics आपको अच्छे से clear करना पड़ेगा अगर आप class 9 और class 8 का basics अच्छे रखते हो तो यह जो question से आपके case based questions है वो आप से बहुत ही आसानी से हो जाएंगे my friend ऐसा कुछ भी नहीं होगा जो आपको परिसान कर पाए तो चली इसे देखते हैं question number 17 में देखिए यह जो question आपको दिखरा है यह आपने class 8 में पढ़ा है देखिए मैंने आपको बोला ना भी कि यह जो choice based question इसमें यह syllabus के बाहर का भी हो सकता आपके 10 के syllabus का बाहर मेंने क्या class 8 क्या class 9 का हो सकता है यह तो practical based question होगा तो please friend मैं आपसे request करूंगा कि आप 8 और 9 के math को एक बार तोड़ा सा recall कर ले मैं यह नहीं बुर रहा हूँ कि आप अच्छे से पूरा पढ़ लो उसको लेकिन आप एक बार कुछ chapters ऐसे हैं जो आप इसको एक बार recall कर लो ठीक है तो उससे क्या होगा आपके choice based questions और strong हो जाएंगा अगर आप वहाँ जाकर आपसे question नहीं बनता है तो पांच marks का आप रिस्क नहीं ले सकते हो जैसे कि आप यहाँ सेंपल पेपर में साफ साफ देख पार हो कि यह class 8 का question है ठीक है ठीक है ठीक है चलिए तो अब बढ़ते हैं दूसरा scale factor in similarity यह जो question है friend यह आपका practical based question है यह आपका एक जो question है यह practical based question है तो आप अपने practical के list चेक कर लेजेगा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है practical क्या किजेगा friend अपने list चेक कर लेजेगा और एक बार कभी आपको मौका मिले ऐसे आप बैठे हो तो एक बार उनको पढ़ना कि आपको practical में करना क्या है क्योंकि यह आपका पुरा thinking based है और मान के चलिए कि करिकुलम आपका जैसा है तो स्कूल खुला नहीं है वरना practical based question मैथ में भी आने लगें इस साथ से ऐसा सी बताना चाहरा है कि अब मैथ में भी practical based question होगा है कोई बच्चा ऐसा होता है जो practically बहु आपका फ्रेंड तो यह आपका practical question है आपको practical book में यह मिल जाएगा फ्रेंड ठीक है जो प्रैक्टिकल करके आपको class 8 से जो प्रैक्टिकल साब करते आ रहे हो एक बार उसको देख लेना ठीक उसी पर बेस्ट यह आपके सारे questions है चली तो यह था आपका second part था ना इसका 18 नमबर में ठीक है यह पार्ट हो गया यह भी हो गया C हो गया डी हो गया और आपका यह हो गया तो दिखो यह जो डी है यह आपका चैप्टर टिगनोमेटी पर बेस्ट है ठीक है अगर आप यह पार्ट देखोगे C तो यह class 10 पर बे यह आपका class 8 पर बेस्ट है चली जो बात करें तो इस पर बात अच्छे से करी लेता है साथ कुछ पी नहीं है आगे देखोगे फ्रेंड तो यह जो कुछिशन ने यह भी आपका class 8 का कुछिशन ने अपने class 8 में पढ़ा होगा एक चैप्टर का नाम था constant variable करकी चैप्टर ह इसका यह कुछिशन है जहां पर आपको डाइडेक्ट और इंवर्स प्रपोर्शनल निकाना रहता था तो उसी पर वेस्ट कुछिशन है ठीक है चली तब आगे बढ़ते हैं एक लिस्ट आपको एक आडिया तो हो गया कि हाँ क्या कैसा कुछिशन आने वाला है इसमें यह आगे बढ़ते हैं फर्दर अपन इसकी स्टडी को देखते हैं नाइंटीन वाले को तो यह आप देखना कि यह फिगर आप फ्रेंड अगर आपने नाइंट अच्छे से पढ़ा है तो यह आपको फिगर ऐसा एक हीरांस पॉर्मूला में दिखा होगा ऐसा फिगर का एक वे इसे ध्यान में रखा है तो ठीक है यह आपका तो एक फिगर होगया प्रैक्टिकल अगर आपने बुक में ऐसा दिखा होगा लेकिन फील तो वही बना रहा है ठीक है चलिए तो आगे बढ़ते हैं तुझे को यहां बता रहा है कि यह पैरा बोला सेपका है तो मैं इसके लिए सॉलुशन लाओंगा फिलाल सॉलुशन पर नहीं जाता हूं वीडियो बहुत जाला लंबा हो जाएगा भी बस अपन को यह देखना है कि अपन को अपनी स्टैडी सब सब्सक्राइब आपको कोईशन से तो मुझे तो बहुत अच्छे से क्लियर हो गया है यह के स्टैडी फूर है इस पर भी आपका टाइम रिलेटेड कोईशन ने देखी ऐसा आपने क्लास एट में पढ़ा होगा डाइरेक्ट और इनवर्स प्रोपोशन में इसकी बात ही मैं कर रहा था आपको ठीक है तो यह देखे डाइरेक्ट इनवर्स का ही कोईशन है क्लास एट का तो आप एकदम स्योर हो जाओ कि देखिए अब आप नोट कर लो सबसे पहली बात यह सेक्शन में अब और कर रहा हूं मुझे से से ओवर एक व्यू मिलिया वहा व्यू आप समझ से के लिए को देखना पड़े गा आपको सद्सक्राथ 9 देखना पड़ेंगा ठीक है और प्रैक्तिकल्स जो आपके हैं च…? इन वह को आपको लगाँ के लिए 153 के लिए 165 दीए करनी आप इसको नोट कर लो मैं बहुत इंकिंसे बतारा कूं आपको करेगा यह आपको परैस आपने सेक्षिन वन्टू कर लिया पार्ट एका अब बढ़ते हैं पार्ट बी पे अधिके पार्ट भी कुछ वैसा नहीं दिखेगा आपको आपको परिसान कर पाए पार्ट जो आपका एट था वो बहुत ही इजी था उसमें दोसरे दूसरा सेक्षिन था वह आपके लिए ज जाएगा आपको ठीक है यह एक आड़ी में आपको कोश्चन मिल जाएगा चैप्टर फाइफ का यह कुशन है ठीक है आगे बढ़ते हैं यह आपको एंसी आटी मैसा कुशन दिया हुआ है चैप्टर सैबन में अपनको देखना है कि कौन से कुश्चन वो कहां से उठा रहा एक्चुली में और यह भी एंसी आटी कोश्चन दिया हुआ है कि सॉरी यह भी आपका क्या है एंसी आटी का ही कुश्चन है ठीक है फ्रेंट आगे बढ़ते हैं आपको बता दूंगा कि कहां से आपको क्या प्रिपरेशन करना है जैसे क्या मैंने से आपको पढ़ना कहां से ठीक है तो आप उसको फॉलो करेंगे आप अच्य माक्स ला सकते हैं ऐसा आपको कुश्चन दिया हुआ है चैप्टर 11 में एंसी आटी का तो यह आप एंसी आटी कही मानों कंस्ट्रक्शन का कुश्चन नहीं है यह भी आपका यह वाल एंसी आटी क कुश्यन है कि कहीं यह एंसी आटी का बाहर का कुश्चन है ठीक है बेसिक्स एंस्ट का एक एंस्क एवार का बेसिक्स कुश्चन रफनट जिसका मतलब बेसिक्स अच्छा है देखिए मैं सब टेंड की वैल्यवे विर्वे तो आप अगर देख सकते रहो टैंसयाप साइन सब्सक्राइब करो तो आपको अंसर मिल जाएगा ऐसा कुछ भी नहीं इसमें चली फिर आगे बढ़ते हैं यह कुश्चन सब्सक्राइब करते हैं यह बात समझ में आ गई है मुझे आपको भी सेंपल पर देके समझ में आई रहा होगा यह आपका सेंसी आटी कही है फिर्शन नमबर 27 और कोई सब्सक्राइब आपको 28 यह प्रिवियस रिकोष्चन है यह बहुत बार पूछा है आप प्रिवियस रिकाव कोशें यह आप सेंपल पेपर होगी तो ऐसे भरे भरे कुश्चन मिल जाएंगे आपको ठीक है यह दोनों प्रिवियस से को सिर्क विश्ण ऐसे कुश्ण पूछे गया है चेप्टर तू से प्रेबिस एर में ट्वीट का चैप्टर टू से ऐसे कुश्ण प्रेबिस यह में पूछे गए चली तो अभी में इसको देख लेता हूँ फिर मैं आपको बताऊंगा क्या क्या करना आपको this is an also an NCRT question of class 12 sorry class chapter 12 class 12 me I'm so sorry take him off card in Hawaii and a 30 number questions for the color to the perimeter sprangles he can NCRT based question and CRT based question the friend abhi of the the following two numbers there are two numbers as well note the number because the number came to a test which is the example is tk Ramayani NCRT based question of the first question if you are a question is a question comes down do marks three marks has a तो अगर आप इस्टेंडर के लिए प्रिपेर कर रहे हो तो आपको आई डिरस दोने लगाने ही पड़ेगा यह मेक्स और लेकिन एंसी आटी को निखलेक मत करना एंसी आटी से मान के चलिए 50 परसेंट इसकूशन आपके रहेंगे आप एंसी आटी को निगलेक्ट नहीं करें है माई फ्रेंड ठीक है अब चलते हैं कुशन नमर थरी यह तो मैंने दिखा बताई दिया आपको आगा देख लितने 29 बेंसी आटी का 30 भी एंसी आटी का यह और यह 31 भी आपका एंसी आटी का यह मीन मिडिया मॉट का ठीक है अच्छे चैकोशन जैंसी आटी में ऐसा लगाने पड़ेंगे तो में से और आपका सुम्स क्या है अब देख लो डिद्यू से में क्या है उसके आप तीन नमब्र के लिए लिख लो सीधा सीधिए कि आपको आडी आरेस लगाना पड़ेगा आडी आडेस आपको लगाना पड़ेगा और एक आपको मैं इंपॉर्टेंट टीब दोंगा ठीक है वह आपके बोर्डिक्सा में काम हाइगा लास्में बहुत ही जारा है इंपॉर्टेंट टीप है वो फ्रेंड चलिए section 5 जो 5 आगे बढ़ते हैं थ्री मार्क्स का जो questions था इसमें यह भी ncrt मैसा question मिल जाएगा आपको टेक है आपका statistics का question ncrt मैसे questions है this is chapter 9 question application of trigonometry तो मैं आपसे यह request करूँगा कि अगर आप पढ़ रहे हो किसी भी teacher से पढ़ रहे हो तो यार मुझसे एक बार chapter 9 की videos मेरे lectures को एक बार attend कर लेना क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मैं टिग्नोमेट्री और उससे अच्छा कर सकते हो बाकी के लिए आप जहां से prefer करना चाहते हो लेकिन चैप्टर नाइन का मैं कैसा concept आपको दे दूँगा फ्रेंट की आपको चैप्टर नाइन में सारे questions वैसे बन जाएंगा ऐसा कोई भी नहीं है जो questions आपसे नहीं बनेगा ठीक है शली अब आगे बढ़ते है यह मुझे दिख रहा है यह भी दिख रहा है चली बहुत अच्छी बात है यह आपका चैप्टर थर्ड का कोईशन है चैप्टर थर्ड का कोईशन है फ्रेंड आगे बढ़ते हैं देखिए एंड हो गया अब एक बात आप नोट कर लो five marks वाले question में अभी तक तो समय में का रिलेशन डिलेटिव वाले दीवे question से वह आप कर लेना फिर आपको एक आप इस्ट्रिम डाउंस्ट्रिम वाला question मतलब जो लास्ट एक्सराइस के सारे questions आप कर लेना आप इस्ट्रिम डाउंस्ट्रिम का question very very important to you according to standard mathematics of class 10 आप मानगे चली कि यह hot topics में आते हैं hot topics में आते इसमें से questions आपका arise होता ही होता है थर्ड चेप्टर के जो लास्ट एक्सराइज अगर वह भी हटा दिया सी विसी ने तो वह कलग बात है लेकिन उसमें से questions आते हैं chapter 4 के जो आपके questions हैं वह भी आते हैं train वाले questions बहुत सालों से नहीं आएं तो वह train वाले questions आ सकते हैं और ए NCRT से नहीं चलेगा इसका काम RDRS आप लगाओगे तो ही आपसे chapter 5 के questions बन पाएंगे otherwise आपसे questions नहीं बन पाएंगे ठीक है यह आप make sure रहा हो एक्टम भले third fourth के लिए आप NCRT कर लो अच्छे से questions जादा नहीं रहते हैं लेकिन वह topics कबर हो जाएंगे लेकिन जो chapter 5 है वह प पहले से प्रिपेर रहें ठीक है फ्रेंट चले अब बाकी आजटी साब NCRT और इस फॉलो करो और चैप्टर 13 में आप देखोगे पाहिप वाला question से water flow through a canals यह जो flowing वाले question से वह हर बार देते हैं तो जब मैं मैंसुरेशन पढ़ाऊंगा तो flowing वाला question साब उससे देख सकते हो क्योंकि मुझे प्रस्ता ही लगता कि मैं अच्छे से वह उसको पढ़ा सकता हूं तो आप conclusion पूरा conclusion यह निकल रहा है कि आपको NCRT RD और RS यह तीनों चीज़े लगानी पड़ी कि आपको अच्छा एचीव करना है प्लस में आप addition में note कर लो class 8 और 9th के maths भी आपको तब ही आप 95 एचीव कर पाओगे अगर आप 8 9 के मैंट को को नहीं करोगे तो आपकी भी इंती आवरेज में आ जाएगी तो आप अगर उनसे आगे बढ़ना चाहते है तो प्रैक्टिकल बेस्ट कोश्टन के लिए पीट 9 कोश्टन सच्छे से कर लिए एक चैप्टर ठोली देख लिए बस ध्यान मेरे कोश्टन का लेबल बहुत ही कम रहेगा ठीक है फ्रेंट चलिए तो आई होप आपको इससे फायदा हुआ हो तो अगर आपको अच्छा लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब करो और 10 का जो कोर्स चल रहा फ्रेंड आप उसे जॉइन कर सकते हो पुराफ यह फ्रेंट थाउस्ट रहा थैक ऐपर ठाट त। था न्यू भफैए